है कैप्टन गोपीनाथ, बॉर्न इन 1951। ये एक रिटायर्ड कैप्टन आर्मी ऑफिसर हैं। इन्होंने ईयर 2003 में इंडिया का सबसे चीपेस्ट एयरलाइन सर्विस को स्टार्ट किया, जिसका नाम इन्होंने air deccan रखा। आज तक इतने लो प्राइस में कोई भी एयरलाइन ऑपरेट नहीं हुई थी। इस काम को बहुत अप्रिशिएट किया गया, जिस पर एक फिल्म भी बनी हुई है, उड़ान। air deccan इंडिया के साउदर्न पार्ट में ऑपरेट हुई थी, स्पेशली बेंगलुरु में, और लोगों को एक रुपए में भी प्लेन में बैठाया और उनके उड़ने को सपनों को पूरा किया। अकॉर्डिंग टू बीबीसी 3 मिलियन के अराउंड लोगों ने इस एयर सर्विस को लिया, लेकिन low cost air service and maintenance की वजह से ये डोमेस्टिक एयरलाइन को हैवी लॉस बेयर करना पड़ा। और फाइनली 2008 में गोपीनाथ ने एयरलाइन को वाइन माफिया एंड kingfisher के ओनर विजय माल्या को सेल कर दिया। विजय माल्या ने इसका नाम बदलकर रेड kingfisher कर दिया। इस तरह फेल हुई थी इंडिया के सबसे लोएस्ट फेयर वाला एयरलाइन। तक इतने लो प्राइस में कोई भी एयरलाइन ऑपरेट नहीं हुई थी।